पुछ दिन पहले प्रधान मंत्री जी का एक इंतर्विव आया थे और उसमें प्रधान मंत्री जी ने कहा पहले बार उन्होंने पत्रकार से मतलब वो उनका स्ट्रक्चर्ड इंतर्विव होता है वो किया और पत्रकार से उन्होंने कहा कि सुप्रीम कॉर्ट ने मुझे सफाई दी है सुप्रीम कॉर्ट ने मुझे क्लियर कर दिया है कि चौकीदार जी ने चोरी करवाई सुप्रीम कॉर्ट ने एक्सेप्ट किया है कि राफाईल मामले में कोई ना कोई करप्शन और जैसे मैं पहले से कह रहा हूं अगर राफाईल मामले पर इंवेस्टिग्वेशन होगा तो दो नाम है नरेंद्र मोदी जी और अनिल अंबानी जी मुझे बहुत खुशी हो रही है कि जो मैं महिनों से कह रहा हूं कि हिंदुस्तान के प्रधान मंत्री ने एर फॉर्स का पैसा चोरी करके अनिल अंबानी जी को दिया है 30,000 करोड रुपे दिये हैं उस बात को आज सुप्रीम कॉर्ट ने मान लिया है और सुप्रीम कॉर्ट इन्वेस्टिगेशन करने जा रहे हैं मैं रोज डिवेट के लिए चालेंज करता हूं नरेंद्र मोदी जी सुप्रीम कॉर्ट ने आपके बारे में कहा है कि आपने भरष्टाचार किया है आपने अने लंबानी को 30,000 क्रोड रुपे दिये हैं आईए मेरे साद मेरे सामने आईए मिलकर हम ब्रष्टाचार पे देश के सामने डिसकता है नरेंद्र मोदी जी मेरे साथ आईए प्यार से डिबेट करते हैं देश राफाइल मामले के बारे में जानना चाहता है ब्रष्टाचार के बारे में जानना चाहता है नोट बंदी के बारे में जानना चाहता है कर लीजिए हमारे साथ कहां कराना चाहें मैं देश को बता रहा हूं कि राफवाइल मामले में खुलम खुला बश्कतार हुआ चौकिदार जी ने अने लंगाने को 30,000 क्रोड रुपे दिये हैं और चौकिदार मुझसे डिबेट करना नहीं चाहता हूं पूरा देश कह रहा है चौकिदार के बारे में कह रहा है कि चौकिदार निफ्चोरी की है और आज बहुत खुशी का दिन है सुप्रीम कोड ने निया की बात की है जस्टिस अस प्रिवेल सुप्रीम कोड है सेट सुप्रीम कोड है सेट शोकिदार में चोरी की है